हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ प्रशांत और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। बिग बॉस सीजन 14 जब से शुरू हुआ है तभी से लगातार सुर्खियों में बना हुआ है और इस बार का सीजन जो सबसे ज़्यादा चर्चा में बना हुआ है उसकी वजह है NIKKI TAMBOLI. वही NIKKI TAMBOLI जिन्होंने SALMAN के सामने शो की एंट्री पर तो अपना काफ़ी चुलबुलापन दिखाया, लेकिन शो में आने के बाद जिस तरीके से वो लोगों के ऊपर अपने ऑर्डर चला रही हैं, अपनी दादागिरी दिखा रही हैं और अपनी ही मनमानी कर रही हैं, वो किसी के भी गले से नहीं उतर रहा है। NIKKI TAMBOLI इस सीजन की यूं तो सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट मानी जा रही हैं, लेकिन उनका गेम लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है और बहुत ही कम लोग घर में ऐसे हैं जिनसे NIKKI TAMBOLI की पटरी खाती हो। अगर आपने देखा भी होगा तो अब तक जितने भी टास्क हुए हैं या अब तक जो भी बिग बॉस ने करने को कहा है उसमें NIKKI TAMBOLI ने किसी भी कंटेस्टेंट के साथ ना ही तो ढंग से बात करी है और ना ही किसी के साथ उनके रिलेशन ज़्यादा अच्छे हैं। अगर jaan kumar sanu को छोड़ दें और एक दो लोग निशांत मलखानी और राहुल वैद्य को छोड़ दें तो NIKKI TAMBOLI की शायद ही पूरे घर में किसी से बनती है। लेकिन वो कहते हैं ना, अपनी दादागिरी जो कुछ ज़्यादा ही चलाता है बिग बॉस उसको भी सबक सिखा देते हैं। आज WEEKEND KA WAR है, SALMAN KHAN आज बहुत लोगों की वाट भी लगाने वाले हैं और अभी हाल ही के एक प्रोमो में ये खुलासा हुआ है कि बिग बॉस सभी घर वालों से कहेंगे कि NIKKI TAMBOLI जो कि टू बी कंटिन्यूड से कंटिन्यूड हो चुकी हैं शो के अंदर, अब उन्हें एक बार फिर से टू बी कंटिन्यूड किया जा सकता है। दरअसल बिग बॉस ने सारे घर वालों को बोला है जो कि अभी फ्रेशर हैं और अभी कंटिन्यूड नहीं हुए हैं, उन सभी को बोला है कि NIKKI TAMBOLI को अगर आप चाहें आपसी सहमति से दोबारा से टू बी कंटिन्यूड कर सकते हैं, लेकिन उसके पीछे की कुछ वजहें बतानी पड़ेंगी। तो इसे लेकर Jasmine bhasin, निशांत मलकानी और कुमार जय कुमार jaan kumar sanu जो हैं वो तीनों ही अपनी अपनी बात रखते नजर आए हैं, जिसमें जैस्मीन ने बोला है कि NIKKI TAMBOLI में बात करने की तमीज़ नहीं है, वो सिर्फ अपनी ही चलाती हैं और वो सिर्फ दूसरों से लड़ने के मौके ढूंढती हैं। वहीं दूसरी तरफ निशांत मलखानी हैं, वो भी बोल रहे हैं कि NIKKI TAMBOLI सिर्फ अपने आप को स्ट्रांग समझती हैं, बाकी कंटेस्टेंट्स को वो कुछ भी नहीं समझती हैं। तो यहाँ अब NIKKI TAMBOLI अपने ही जाल में फंसती हुई नजर आ रही हैं। वो NIKKI TAMBOLI जो कल तक खुद को सीनियर समझ रही थी, जो कल तक एक भी काम नहीं करने को रेडी थी, वही NIKKI TAMBOLI अब बिग बॉस के इस आदेश के बाद फंसती हुई नजर आ रही हैं। खैर फिलहाल अभी ये साफ नहीं हो पाया है कि न-, NIKKI TAMBOLI फिर से कंटिन्यूड से टू बी कंटिन्यूड होंगी या नहीं, लेकिन घर वाले पूरी कोशिश में लगे हुए हैं कि NIKKI TAMBOLI के हाथ में जो सुपीरियर पावर आई है वो फिर से रद्द हो जाए। उसके लिए आपको बिग बॉस सीजन 14 का आने वाला एपिसोड जरूर देखना पड़ेगा, जिसमें इस बात का खुलासा होगा कि NIKKI TAMBOLI की पावर बनी रहेगी या फिर वो बाकी सभी सदस्यों की तरह फिर से फ्रेशर बन जाएंगी। वैसे आपकी इस पे क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और BIGG BOSS 14 से जुड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।